नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल DreamcrickGuru में। आज हम बात करने वाले हैं जो मुकाबला होने वाला है सिडनी सिक्सर और सिडनी थंडर के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों हम चर्चा करेंगे मिचेल स्टार्क खेलते हुए नजर आएंगे या नहीं आएंगे, उसके अलावा सीन एबॉट आपके लिए खेलते हुए नजर आएंगे या नहीं आएंगे, और डेनियल सैम्स के बारे में हमारे पास क्या न्यूज है, सभी के बारे में हम डिटेल से इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो आप वीडियो के साथ बने रहिएगा और यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना है, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में। जैसा कि आपको पता है एडिलेड ओवल में मुकाबला होने वाला है, जो कि एक अच्छा स्कोरिंग विकेट है। जी हाँ दोस्तों, अच्छा स्कोरिंग विकेट है आपके लिए यहाँ पर देखने को मिल सकता है वन सिक्सटी, वन सेवेंटी के समथिंग स्कोर देखने को मिल सकता है। यदि यहाँ टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के बारे में बात की जाए तो टोटल पचास मुकाबले खेले गए हैं। इनमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने तीस मुकाबले, सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम ने बीस मुकाबले विन कर कर दिए। यदि बात की जाए एवरेज के बारे में तो एक सौ पैंसठ यहाँ पर एवरेज निकल कर आता है। हाईएस्ट टोटल आप देख सकते हो हॉबर्ट हरिकेन्स ने दो सौ सत्रह बनाया, वहीं लोएस्ट आप देख सकते हो एडिलेड स्ट्राइकर ने मात्र सत्तासी रन की यहाँ पर लोएस्ट स्कोर बनाया था। अब थोड़ी सी चर्चा कर लेंगे दोस्तों यहाँ पर स्कोरिंग पैटर्न की। तो आप यहाँ पर देख सकते हो एक सौ पचास और एक सौ पचास से नीचे सोलह बार स्कोर देखने को मिला है, वहीं एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर तक अठारह बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी तक उन्नीस बार। तो संभवतः इन दोनों के ही बीच में आपके लिए स्कोर देखने को मिल जाएगा। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर टोटल एक सौ नब्बे प्लस टोटल चार बार बना है। जी हाँ दोस्तों, वन नाइन्टी प्लस केवल चार बार यहाँ पर देखने को मिला है। अब बात कर लेते हैं हेड टू हेड के बारे में। तो टोटल अठारह मुकाबले खेल गए हैं दोनों के बीच में। इनमें से थंडर ने आपके लिए छह मुकाबले विन कर कर दिए हैं, भाई सिडनी सिक्सर ने आपके लिए बारह मुकाबले विन कर कर दिए हैं और ऐसा कोई भी मुकाबला नहीं है जिसका रिजल्ट नहीं निकला। तो यहाँ पर पड़ला तो यहाँ पर दोस्तों सिक्सर का ही भारी लग रहा है, क्योंकि सिक्सर अभी भी दोस्तों पॉइंट टेबल में अभी टॉप पर है। थंडर आपकी आपके लिए छह या सात नंबर पर देखने को मिल जाएगी। अब बात करते हैं जो लास्ट मुकाबला इन दोनों के बीच हुआ था उसमें टॉप परफॉर्मर और दोस्तों यहाँ पर आपके लिए स्कोर स्कोर कार्ड के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर थंडर ने पहली बल्लेबाजी करते हुए एक सौ छियासठ बनाए थे। वहीं सिडनी सिक्सर ने दोस्तों एक सौ बत्तीस पर पांच बना लिए थे, लेकिन बारिश के कारण सिडनी सिक्सर को जीत दे दी गई थी। इसमें एलेक्स हेल्स ने शानदार फोर्टी, फिफ्टी फोर रन बनाए थे, वहीं डेनियल सैम्स ने पचास रन बनाए थे। उसके अलावा स्टीव की तीन विकेट चटकाए, जैक्सन बर्ड ने एक विकेट चटका कर दिया था। जॉश फिलिप ने शानदार सिक्सटी फोर रन की इनिंग्स खेली थी, जस्टिन एवेंडो ने सत्रह रन बनाए थे। डेनियल सैम्स ने दो विकेट, तनवीर सांघा ने एक विकेट चटकाया था। अब हम टीम न्यूज के बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले सिडनी सिक्सर के बारे में बात करें तो सिडनी सिक्सर ने जो अपनी स्काउट स्क्वाड अनाउंस की है उसमें आपके लिए सीन एबॉट और मोसेस हेनरिक्स के नाम दिए हैं, तो संभवतः ये दोनों ही आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएंगे। और मिचेल स्टार्क का भी नाम नहीं दिया है तो मिचेल स्टार्क आपके लिए खेलते हुए नजर ना आए। और बेन डोरियस जो कि रिटर्न आए इंजरी से आपके लिए ये भी खेलते हुए नजर आ जाएंगे। भाई डेनियल सैम्स आपके लिए खेलते हुए नजर नहीं आएंगे, लगभग तीन से चार मैच नहीं खेलेंगे। इतने मैच इनकी इंजरी रिकवर करने में दोस्तों टाइम लगेगा। इनकी जगह किसे मौका दिया जा सकता है दोस्तों, वो आफ्टर टॉस आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट कर दिया जाएगा। आप टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम पर जाकर सर्च कर सकते हो at the rate DreamcrickGuru, तो आपके लिए हमारा चैनल मिल जाएगा। या आप टेलीग्राम पर जाकर दोस्तों हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, उसके थ्रू टेलीग्राम से ज्वाइन हो सकते हो। क्योंकि दोस्तों आफ्टर टॉस मेरे पास जो भी इन्फॉर्मेशन आती है मैं आपके लिए टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड कराता हूं। तो प्लीज़ आप एक बार टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर दोनों ही टीमों के संभावित ग्यारह बैटिंग ऑर्डर और लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में। सबसे पहले सिडनी सिक्सर के बारे में बात की जाए तो जॉश फिलिप शानदार फॉर्म में आपके लिए दिख रहे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो जॉश फिलिप को लगातार इन्होंने स्कोर किया है। लास्ट मैच में चौरासी किया, उससे पहले चौंसठ किया, उससे पहले दोस्तों दो इनिंग्स इनकी फेल्यूर आई, उससे पहले इन्होंने इकतालीस, अड़तालीस, अड़तालीस के स्कोर कर कर दिया था। तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो और as a captain vice captain भी शानदार ऑप्शन हो जाता है। कम से कम ग्रैंड लीग में तो आप इन्हें अपना as a captain vice captain try कर सकते हो। जस्टिन एबेंडो शायद आपके लिए खेलती हुई नजर ना आए, इनकी जगह मोसेस हेनरिक्स को मौका दिया जा सकता है। दोस्तों जो भी न्यूज आएगी आफ्टर टॉस आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट कर दिया जाएगा, जैसे कि मैंने आपके लिए बताया। तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें। जेम्स विंस आपके लिए अच्छे बल्लेबाज यहाँ पर हो जाते हैं। लास्ट मैच में उन्होंने 52 रन बनाए, उससे पहले सात रन, मतलब इतने अच्छे फॉर्म में नहीं थे कि इतना बड़ा इनका नाम है दोस्तों, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा डैनियल ह्यूज हैं, आपके लिए खेलती हुई नजर आ जाएंगे, जो कि टीम के कैप्टन है दोस्तों। और बात करें इनके परफॉर्मेंस के बारे में तो दो तीन पारी इनने शानदार खेली है, एक इक्यावन रन की दोस्तों, एक नाइन्टी सिक्स की, एक फोर्टी सिक्स की। उसके अलावा दोस्तों लगभग इनके ज़्यादातर फेल्यूर ही आए हैं। तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाता है ग्रैंड लीग के लिए। या दोस्तों ग्रैंड लीग में आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, आपके लिए एक शानदार ऑप्शन है। वहीं जॉर्डन सिल्क शानदार फिनिश देते हैं दोस्तों। लास्ट मैच में इनकी बल्लेबाजी नहीं आई थी, उससे पहले दोस्तों जितना इन्होंने मौका मिला है अच्छी बल्लेबाजी की है। तो ग्रैंड लीग के लिए ये भी आपके लिए अच्छा अच्छी चॉइस हो जाती है। डेनियल क्रिश्चियन आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएंगे, आप इन्हें अपनी ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग की टीम में भी आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, क्योंकि कभी-कभी ये बल्ले से अच्छा परफॉर्मेंस कर कर दे देते हैं, गेंदबाजी से यदि इन्हें विकेट नहीं भी मिलता तो बल्लेबाजी से अच्छा परफॉर्मेंस कर कर दे देते हैं, लेकिन कभी-कभी बिल्कुल फेल्यूर इनका आ जाता है। उसके अलावा जैक्स बॉल है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। कार्लोस ब्रैथवेट लगातार विकेट निकाल रहे हैं दोस्तों, हालांकि गेंदबाजी इतनी अच्छी नहीं करते, लेकिन फिर भी इन्हें विकेट मिल रहा है। शायद इस मैच से गेंदबाजी कम करते हुए नजर आ जाएं, क्योंकि उसके पीछे रीजन है, क्योंकि इनके जो दो टॉप फ्रंट लाइन बॉलर हैं दोस्तों, जी हाँ दोस्तों फ्रंट लाइन पेस बॉलर हैं सीन एबॉट और दोस्तों यहाँ पर दोस्तों एक और आपके लिए खेलती हुई नजर मोसेस हेनरिक्स, ये दोनों आपके लिए खेलती हुई नजर आ जाएंगे। Moises Henriques front line bowler नहीं है, लेकिन आपके लिए एक से दो ओवर कर कर दे सकते हैं। उसके लिए जैक्सन बर्ड आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन आ जाता है। स्टीव ओकीफ सबसे इंपोर्टेंट गेंदबाज इनकी टीम के, जो कि स्पिनर कराते हैं दोस्तों और विकेट ले जाते हैं। उसके अलावा लॉयड पॉपी आपके लिए खेलती हुई नजर आ जाएंगे। और दोस्तों जो भी मेरे पास न्यूज आएगी बेन डोरियस और सीन एबॉट के बारे में लगभग मेरे हिसाब से नाइन्टी परसेंट खेलती हुई नजर आ जाएंगे। और कंफर्म आपके लिए मैं आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर करूंगा, तो टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाएगी। अब बात करते हैं थंडर के बारे में। थंडर के बारे में बात की जाए तो इनका जो टॉप ऑर्डर है शानदार फॉर्म में दिख रहा है। यहाँ पर उस्मान ख्वाजा हो चाहे एलेक्स हेल्स, एलेक्स हेल्स तो काफी शानदार बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा उस्मान ख्वाजा भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाता है। कॉलम फर्गूसन ने शानदार इनिंग्स खेलकर दी है दोस्तों, कुछ आप यहाँ पर देख सकते हो। लास्ट मैच में ओलिवर डेविस को प्रमोट किया गया था, लेकिन ज्यादा कुछ नहीं कर पाए, सिर्फ जीरो रन ही बना पाए। एक मैच में मात्र इन्होंने स्कोर किया है वो है फोर्टी फोर्टी एट रन। उसके अलावा इन्होंने स्कोर कर कर नहीं दिया। सैम बिलिंग्स आपके लिए शानदार ऑप्शन हो जाता है। लगभग नंबर चार पर ये बल्लेबाजी करने के लिए आएंगे। आप देख सकते हो पचास रन, पंद्रह रन, तिरासी रन, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और विकेट कीपिंग सेक्शन में आपके लिए कोई चूज करना होगा दोस्तों, या आप सैम बिलिंग्स ट्राई कर सकते हो या जॉश फिलिप। बेन कटिंग आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएंगे, तो आप यहाँ से इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। थोड़े हिट एंड मिस वाले प्लेयर मैं इन्हें जरूर कहूंगा, क्योंकि कभी-कभी इनसे दो से तीन ओवर करा ली जाती हैं और कभी-कभी सिर्फ एक ओवर कराया जाता है और कभी इनसे एक भी ओवर कराया नहीं जाता। इस वजह से मैं इन्हें हिट एंड मिस वाला प्लेयर कहूंगा। डेनियल सैम्स खेलते हुए नजर नहीं आएंगे तो संभवतः इनसे ज़्यादा ओवर गेंदबाजी करा ली जाए। और डेनियल सैम्स के बारे में आफ्टर टॉस अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिल जाएगी। उसके अलावा क्रिस ग्रीन थोड़ी ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर कर दिया है। बात करें यहाँ पर नेथन मैकेंड्रू, लगातार एक एक विकेट इन्होंने निकाला है। आप यहाँ पर देख सकते हो ऐसा कोई भी मैच नहीं गया है जिसमें इन्होंने विकेट नहीं निकाला। कहीं के मैच में दो विकेट, कहीं के में तीन विकेट, तो कहीं के में एक एक विकेट इन्होंने निकाल कर दिया। तनवीर सांघा इंपोर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं। आप तनवीर सांघा को अपने ग्रैंड लीग की टीम में as a captain vice captain जरूर ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा एडम मिलने हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो दोस्तों, वो भी सिर्फ ग्रैंड लीग की, स्मॉल लीग की टीम में इन्हें ट्राई मत करना। अब दोस्तों यहाँ पर आपके लिए डेनियल सैम्स की जगह एलेक्स रोस को मौका देती है या किसी और को मौका देगी टीम, वो आफ्टर टॉस आपके लिए अपडेट कर दिया जाएगा। तो चलिए बात करते हैं अब हम हमारी ड्रीम इलेवन टीम के बारे में। तो सबसे पहले बात करें जॉश फिलिप और सैम बिलिंग्स। जॉश फिलिप जो कि आपके लिए टॉप ऑर्डर में ही बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे, मतलब ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। सैम बिलिंग्स के बारे में बात करें तो सैम बिलिंग्स आपके लिए नंबर चार से पांच पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। आप चाहो दोनों को ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में, आप चाहो एक किसी को अवॉइड कर सकते हो। जॉश फिलिप फिलहाल की स्थिति में शानदार फॉर्म में है तो मैंने अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। अब बात करते हैं बल्लेबाजी सेक्शन की। बल्लेबाजी सेक्शन के बारे में यदि बात की जाए तो एलेक्स हेल्स को बिल्कुल डेफिनेटली आप ट्राई कर सकते हो। डैनियल ह्यूज सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो। यदि स्मॉल लीग में आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो डैनियल ह्यूज को अपनी टीम में स्मॉल लीग की में ट्राई कर सकते हो। फिलहाल की स्थिति में एलेक्स हेल्स को मैं ट्राई करूंगा। जेम्स विंस जो कि फर्स्ट डाउन आपके लिए बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे और एक शानदार बल्लेबाज हैं, तो आप इन्हें बिल्कुल डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा मोसेस हेनरिक्स आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएंगे और आपके लिए शानदार चॉइस यहाँ पर हो जाता है। मोसेस हेनरिक्स को मैं अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। उसके अलावा दोस्तों उस्मान ख्वाजा और कॉलम फर्गूसन में से आपको ट्राई करना होगा, आपके लिए किसे लेना है किसे अवॉइड करना है, इन दोनों में से दोस्तों चूज आपको करना होगा। मैं फिलहाल की स्थिति में कॉलम फर्गूसन को अपनी टीम में ट्राई कर कर चल रहा हूं। अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की। और पहले बल्लेबाजी सेक्शन में आपके लिए मैं यहाँ पर ग्रैंड लीग की चॉइस बता दूं, जॉर्डन सिल्क हो जाता है दोस्तों। यदि ओलिवर डेविस खेलते हैं तो ये भी सिर्फ आपके लिए ग्रैंड लीग की चॉइस है। उसके अलावा जस्टिन एवेंडो तो मेरे हिसाब से 99% खेलती हुई नजर नहीं आएंगे। फिर भी जो भी न्यूज आएगी आपके लिए आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर अपडेट कर दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की। ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में बात करें तो डेनियल क्रिश्चियन को मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा। उसके अलावा मैं यहाँ पर बेन कटिंग को, बेन कटिंग को लेने का मैं रीजन मैंने बता दिया, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर डेनियल सैम्स इनकी टीम के नहीं है, तो आपके लिए संभवतः ज़्यादा गेंदबाजी और दोस्तों ज़्यादा बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएं। डेनियल सैम्स को 81% लोगों ने ट्राई कर रखा है दोस्तों।
आप अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो शेयर करिए और उन्हें भी सलाह दीजिए कि इन्हें ट्राई ना करें दोस्तों, अधिक से अधिक वीडियो शेयर करिएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। जैसा कि आपको पता है आपका एक एक लाइक मुझे काफ़ी मोटिव करता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। तो फिलहाल की स्थिति में इन दोनों को मैं ट्राई कर रहा हूँ। अब बात कर लेते हैं कार्लोस ब्रेथवेट की। कार्लोस ब्रेथवेट के बारे में दोस्तों मैं आपके लिए अभी थोड़ी सी ऑप्शन में देने वाला हूँ। बॉलिंग सेक्शन के बारे में उससे पहले बात कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो सीनियर अबॉट को मैं ट्राई करूंगा, जो कि मेरे हिसाब से खेलती हुई नजर आ जाएंगे। मिचेल स्टार्क खेलती हुई नजर नहीं आएंगे, इन्हें अपनी टीम में ट्राई नहीं करूंगा। उसके अलावा डोरियस को, बेन डोरियस को मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा। इंजरी से वापस किया तो ये भी आपके लिए खेलती हुई नजर आ जाएंगे। और आपके पास यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है। जैक्सन बर्ड आपके लिए शानदार ऑप्शन है, आप जैक्सन बर्ड को ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा तनवीर साखा, तनवीर सांगा आपके लिए शानदार ऑप्शन हो जाते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। आपके लिए क्रिस ग्रीन ठीक ठाक ऑप्शन है, एडम मिलने हैं, ऑप्शंस की आपके पास कमी नहीं, लेकिन हमें बेस्ट ऑप्शन छांटना है। तो ब्रेंडन डगेट लास्ट मैच में नहीं खेले थे, सबके रूप में खेले थे, तो ये भी शायद आपके लिए इस मैच में खेलती हुई नजर आ जाए। वो आपके पता है किसकी जगह, डैनियल सैम्स की जगह, या तो ये खेलेंगे या एलेक्स रेस खेलेंगे। तो फिलहाल की स्थिति मैं तनवीर सांघा को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। अब बात आती है दोस्तों आपके लिए, यहाँ पर आप ट्राई कर सकते हो कार्लोस ब्रेथवेट को ट्राई कर सकते हो या एक एक्स्ट्रा गेंदबाज को ट्राई कर सकते हो। वो आप जैक्सन बॉल या किसी और को ट्राई, या स्टीव ओकीफ को, या कोई भी गेंदबाज ट्राई कर सकते हो, या बल्लेबाजी सेक्शन, विकेट कीपिंग सेक्शन में जाकर सैम बिलिंग्स को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। वो ऑप्शन दोस्तों आपके लिए चूज करना है, आपके लिए किसे लेना है किसे नहीं लेना। मैं फिलहाल की टीम बिलिंग्स को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूं। अब बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात की जाए तो मोसेस हेनरिक्स आपके लिए शानदार ऑप्शन हो जाते हैं, जॉश फिलिप, ये दोनों अच्छे ऑप्शन है। उसके अलावा एलेक्स हिल्स को आप अपनी टीम में as a captain vice captain try कर सकते हो। या दोस्तों आप जो फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन चाहते हो तो आप हमारे Telegram channel से जुड़ जाइएगा, लिंक आपको टेलीग्राम के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप वहां से जाके हमारा फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन देख सकते हो। आपके लिए हमारे फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन मिल जाएंगे। दोस्तों यदि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।